बिना समय गवाए अगर किसी चीज़ की जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप किस प्रकार से चेक कर सकते हैं कि आपके गांव में यानी आपके ग्राम पंचायत में कौन-कौन सी योजनाएं जो है वो मनरेगा के माध्यम से चल रही है। आपको पता ही होगा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी मनरेगा, जिसको पहले नरेगा के नाम से जाना जाता था, उसमें जो है वो कई प्रकार के कार्य होते हैं जो ग्राम पंचायत में कराए जाते हैं ग्राम पंचायत के द्वारा, जिसमें आपके मुखिया या सरपंच वगैरह जो होते हैं, इसके अलावे पंचायत सचिव, इन सबों की जो है वो योगदान से ये सारा काम होता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको वही बताऊंगा कि आप किस प्रकार से अपने पंचायत में चल रही योजनाओं को देख सकते हैं और साथ में उसका थोड़ा सा डिटेल भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, नरेगा लिख करके सर्च करना है, तो आपके सामने ये वाला लिंक दिखेगा। इसमें आपको पंचायत वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, तो या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सीधा सीधी यही वाला लिंक मिलेगा, जिससे आप इसी पेज पर आ जाएंगे। और यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, आपको आ जाना है स्टेट के अंतर्गत। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेट का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आ जाना है और फिर आप अपने राज्य को सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पर अपने राज्य को सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद जो है वो आपके सामने आपका अपना ज़िला नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पर झारखंड के जितने भी ज़िले हैं सभी ज़िलों ज़िले आपके नज़र आ रहे हैं। तो मैं यहाँ पर अपना ज़िला जो है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर ज़िला सेलेक्ट कर लिया और अपना ज़िला सेलेक्ट करने के बाद आपके ज़िले में जितने ब्लॉक होंगे वो सारे ब्लॉक आपको यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पर अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेता हूँ। अपना ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद आपको उस ब्लॉक के अंतर्गत में जितना पंचायत है सभी पंचायत नज़र आ जाएंगे। उसमें आप जिस पंचायत के हैं उस पंचायत को आप सेलेक्ट कर लें। उस पंचायत को जब आप सेलेक्ट कर लेंगे तो आप जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ऐसे करके बहुत सारे आपको आप ऑप्शन दिखेगा, जिसमें ये वाला जो है इसका नाम है आर वन, ये है are to, ये है आर थ्री. आपको जाना है आर सिक्स में। आप देखिए यहाँ पर आर सिक्स, इसका नाम है रजिस्टर। इस रजिस्टर के अंतर्गत में आपको जाना है वर्क रजिस्टर, यानी काम का रजिस्टर, कौन कौन सा काम चल रहा है वही है ये वर्क रजिस्टर। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे वर्क रजिस्टर के ऊपर तो आप देख सकते हैं जितनी भी योजनाएं चल रही है इस ग्राम पंचायत में वो सारा आपके सामने दिख जाएगा और लगभग लगभग कितना उसमें पेमेंट वगैरह हुआ है वो भी आप इसमें देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि टोटल चार सौ तिरसठ योजनाएं जो हैं वो इसमें चल रही है। और अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा और चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए ये योजना का नाम हुआ वर्क नेम, उसके बाद ये है priority number from the shelf of work दो सौ छियानवे। फिर इस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना कितना पेमेंट वगैरह है निकासी हुआ है वो सारा भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। या नहीं तो इससे बढ़िया होगा, जैसे अगर इस योजना में हमको देखना है कि कितना पेमेंट वगैरह हुआ है तो इस योजना के ऊपर हम क्लिक करेंगे।
योजना के ऊपर जैसे आप क्लिक करिएगा तो आप देख सकते हैं कि मात्र एक सौ चौरानवे रुपये का भुगतान इसमें हुआ है। और ये है वर्क नाम, ये है वर्क कोड और ये पूरा डिटेल है किस ज़िले का, किस पंचायत का है। यहाँ पर वर्क कोड, वर्क नेम दिया हुआ है और इसके अलावे जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये किस मास्टर रोल के द्वारा एक सौ चौरानवे रुपये का भुगतान हुआ है वो दिया हुआ है। अभी तक इस योजना में मात्र एक सौ चौरानवे रुपये ही भुगतान हुआ है। इस प्रकार से आप जिस योजना का डिटेल्स देखना चाहते हैं उस योजना के ऊपर आप क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर एक कोई सा भी ले लेता हूँ, जैसे इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और फिर इस योजना के बारे में डिटेल में देख लेता हूँ। इसमें बारह हज़ार एक सौ पचास रुपये का भुगतान अभी तक हुआ है। तो इस प्रकार से आप अपने ग्राम पंचायत में जितनी भी योजनाएं चल रही हैं उसका आप डिटेल भी देख सकते हैं। साथ में अगर आप किसी एक योजना को सर्च करना चाहते हैं तो उसे सर्च करना चाहते हैं, जैसे मुझे करना है सिंचाई कूप, तो हम यहाँ पर कंप्यूटर में अगर आप हैं तो कंट्रोल एफ दबाएंगे और लिखेंगे सिंचाई कूप। सिंचाई कूप आप देख सकते हैं यहाँ पे है, तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर पूरा का पूरा इसमें डिटेल देख सकते हैं कि इस योजना में जो है कितना भुगतान हुआ है। टोटल तीन लाख तीन लाख नौ हज़ार पाँच सौ तीन रुपये का भुगतान इसमें हो चुका है। इस प्रकार से आप किसी भी चीज़ को, किसी भी योजना का डिटेल्स जो है आप इसे आसानी से देख पाएंगे। अब इसी काम को मैं आपको थोड़ा सा मोबाइल पर करके दिखा दे रहा हूं कि आप इसे मोबाइल पर किस प्रकार से करेंगे। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले आ जाना है आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, अपने मोबाइल स्क्रीन को ओपन कर ले रहा हूँ। आपको यहाँ पर बीच में दिखेगा मोबाइल स्क्रीन मेरा। तो हम आ चुके हैं मोबाइल स्क्रीन पर, आप देख सकते हैं आपके अपने सामने। और यहाँ पर आने के बाद जो है वो आपको क्या करना है कि सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। अभी क्रोम ब्राउज़र में मेरा कुछ दूसरा तीसरा चीज़ ओपन है, मैं इसे ख़त्म कर देता हूँ और उसके बाद मैं फिर से क्रोम को ओपन कर ले रहा हूँ। और क्रोम को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च वाले ऑप्शन में लिखना है नरेगा। नरेगा लिख करके आप जैसे ही सर्च करेंगे देख सकते हैं यहाँ ग्राम पंचायत का ऑप्शन आ गया। पंचायत के ऊपर हम क्लिक करेंगे, इसको थोड़ा जूम करेंगे, स्टेट यानी राज्य को सेलेक्ट करेंगे। फिर आपका जो राज्य है उस राज्य को आप सेलेक्ट कर लीजिए। राज्य को सेलेक्ट करने के बाद आप जिस ज़िले के हैं उस ज़िले को सेलेक्ट कर लीजिए। जिस ज़िले के हैं उसके उसमें जो जो ब्लॉक है वो ब्लॉक नज़र आ जाएगा, तो आप ब्लॉक को सेलेक्ट कर लीजिए। ब्लॉक को सेलेक्ट करने के बाद आप जिस पंचायत के हैं उस पंचायत को आप सेलेक्ट कर लीजिए। पंचायत को सिलेक्ट करने के बाद आपको मोबाइल में इस प्रकार से दिखेगा। यहाँ पर R one, R two, R three, R four, R five आपको आना है आर सिक्स यानी रजिस्टर के अंतर्गत में वर्क रजिस्टर, और इस वर्क रजिस्टर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जितनी योजनाएं चल रही हैं इस ग्राम पंचायत में मात्र उनचास योजनाएं चल रही हैं जिसे आप देख सकते हैं। और किसी एक योजना का अगर आपको डिटेल देखना है तो उस योजना के ऊपर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि इस योजना में टोटल सात हज़ार दो।
रुपये का भुगतान हुआ है। अगर कोई चीज़ इसमें आपको सर्च करना है तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, दाहिने हाथ साइड में आप देख सकते हैं तीन बिंदु नजर आ रहा है, इस तीन बिंदु के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद फाइंड इन पेज का एक ऑप्शन दिखेगा आपको। देखिए शेयर के जस्ट नीचे फाइंड इन पेज का एक ऑप्शन दिखेगा आपको। यहाँ पर सिंचाई कूप को सर्च करना है तो सिंचाई इस नाम से कोई भी योजना नहीं चल रही है। आ, मैं यहाँ पर कुछ दूसरा देखता हूँ कूप लिख करके। जी हाँ, कूप लिखा तो देखिए फीट कूप का निर्माण कोई है, एक योजना है, उसके ऊपर मैं क्लिक करके देख लेता हूँ। अगर आप किसी के नाम से सर्च करना चाहते हैं, किसी के नाम से अगर कोई योजना है तो उस नाम को सर्च करके आप जो है वो उस योजना को निकाल सकते हैं और फिर उसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको उस योजना का पूरा का पूरा डिटेल जो है वो प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप अपने मोबाइल पर किसी भी योजना का डिटेल भी देख सकते हैं और साथ में ये भी देख सकते हैं कि आपके ग्राम पंचायत पे कौन-कौन सी योजनाएं चल रही हैं, उसमें कितना भुगतान हुआ है, इन तमाम चीज़ों को आप आसानी से देख सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे चैनल के साथ, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इस प्रकार से बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी मिलते रहती है और मिलते रहेगी बिना समय गवाए हुए। धन्यवाद।